उत्तर भारत खास तोर पर पंजाब और हर्याणा में सितंबर महीने के आखरी सब्तास से लेकर नवंबर तक ऐसी ही भ्यावई दृश्य देखने को मिलते हैं इसके वज़ा है पराली को आग लगाना दरसल धान और गेहूं की फसल के अफशेशों या शेश भाग जिसकी जड़ भूमी में ही होती है पराली कहलाती है विशेश रूप से चावल और गेहूं जैसे अनाच की कटाई के बाद खेतों में बचने वाली ये पराली किसानों के लिए एक गंभीर चुनौती बनती है सिर्फ किसानों के लिए ही क्यों बलकि हर उस प्राणी के लिए जो साफ विजा में सांस लेना चाता है क्योंकि इसको जिलाने से हवा में कार्बन मोनोकसाईड और कार्बन डायोकसाईड जैसी खतरनाक गैस से उत्थपन होती है और तो और इससे निकलने वाला धूँआ हवा में मिलकर कई सड़क दुरघट्नाओं का सबब बनता है आधिकारिक आंकडों के माने तो धान की कटाई के दिनों में AQI यानी Air Quality Index सबके लिए चिंता का विशे बनता है पराली को आग लगाने के कारण किसानों पर भारतिय दंज सहीता के अंतगत केस भी तरचूते हैं इछले कुछ वर्षों में वायू की गुणवक्ता काफी प्रभावित हुई है वायू में हानी कारण गैसे जैसे की कार्बन डायोकसाइड, कार्बन मोनोकसाइड, सल्फर डायोकसाइड और कुछ सस्पेंड़ पर्टिकुलर मैटर जैसे PM10 एवं PM2.5 की मातरा बढ़ गई है साल के इस समय जब पराली जलाई जाती है, तो AQI 300 से 400 तक पहुँच जाता है जब यह स्टबल बर्निंग होती है, उन दिनों में हमारे पास OPD में सास की बिमारियों की पेशेंट्स की संख्या 30 से 35 प्रतीशत तक बढ़ जाती है जिसमें खासी, जुखाम, नेजल एनर्जी, स्केन एलर्जी शामिल है, इम्यूनिटी कम होने के कारण बच्चों और बजुर्गों पर इसका प्रभाव ज्यादा पड़ता है या फिर वो लोग जिनकी पहले ही अस्तमा या ब्रॉंकाइटस की हिस्ट्री रही हो, वह इन दिनों में सबसे ज्यादा प्रभावित होते हैं पर क्या वाकई ही किसान इसके गंभीर परिनामों से अवगत नहीं है? अब सवाल ये उठता है कि अगर इतनी बड़ी समस्या को रोखना किसान के हाथों में है, तो फिर किसान इस मुद्डे को संजीर्वी से क्यों नहीं लेते? क्या वाकई किसान इसके गंभीर परिनामों से अवगत नहीं? पराली को आग लगाते समय, किसान को ये भली माती पता होता है कि खुद किसान और उसके परिवार सहत अन्य लोग भी उस प्रदूशन से प्रभावित होते हैं. परन्तु पराली जलाना उनकी मजबूरी है. अगर इस समस्या क्या उनके पास बहतर विकल्प हो, तो वो इसे छोडने के लिए तयार हैं. हम तो खुद पराली को जलाना नहीं चाहते, पर हमारी पराली का कोई हल नहीं किया जा रहा है. पराली प्रबंधन एक ऐसी जटिल समस्या है, जिससे पार पाना इतना आसान नहीं है. सरकारों और प्रशासन द्वारा पिछले काफी समय से इस प अपना प्लानिंग जो थी शुरू कर दी थी, बिकॉस हम समझते हैं कि एक इतना आसान इशु नहीं है, यह काफी एक कॉंपलेक्स इशु है, जिसमें बहुत सारे स्टेक्वोल्डर्स इंवाल्व्ट हैं, फार्मर्स, बेलर्स, इंडस्ट्री असोसियेशन, को इस बार जो हमारे पट्याला में नंबर ओफ केसी से हैं, वो बहुत कमा रहे हैं, और हमारी जो स्टेबल बर्निंग की जो मनेजमेंट है, वो भी प्रोपर से हो रही हैं, तो हमने इस स्टेबल की मनेजमेंट को दो पार्समेंट वाइट किया था, वन वास एक्सी टू करते हैं कि जो किसानों की पराली होती है, उसकी बेल्स बनाके, बेल्स को हम खेतों से बाहर ले जाके, इंडस्ट्री के लिए की यूसेज के लिए वो चली जाती हैं, दूसरा पार्ट होता है हमारा स्टेबल मेंट का इंसीटू, उसमें क्या होता है कि जो किसान होते हैं, पंजाब के जिला पटियाला में प्रशासन की तरफ से किसानों को पराली प्रबंधन के लिए बनाया गया help center. इन दिनों काफी व्यस नजर आ रहा है. इस WhatsApp नमबर पर पटियाला के किसानों को इनसीटू और एकसीटू के लिए हर संभव मदद की जा रही है. मेसेज डालते ही WhatsApp अपने आप ही वो बॉट है, वो अपने आप ही किसान से बात करता है, वो कहां का रहने वाला है, किस गाओं का रहने वाला है, उसे किस मशीन की जरूरत है. फिर तुरंत ही तुरंत उसको हमारे कॉपरेटिव के जो हमारे लोग हैं, उनको forward कर देते हैं कि आ आप करपिया, इसको मशीन अवेलेबल करा है. पटियाला के गाओं रीठ खेडी में, आठ हेकर में बना ये पराली डंप साइट, पटियाला के कुल 17 डंपिंग स्थनों में से एक है, जहां आसपास से गाओं से बेलर्स द्वारा, किसानों के खेतों से इकठी की गई पराल एवं गत्ता बनाने वाले कारखानों में किया जाएगा. पराली का इस्तेमाल गत्ता बनाने वाले कारखानों, पावर प्लांट्स, एवं इट बनाने वाले भट्टों में किया जाता है. इस सब के बाद एक और सवाल जहन में आता है कि अगर किसानों द्वारा अपने खेतों में इस पराली को आग लगाने से धुआ और हानी कारख गैसे पैदा होती है. तो फिर कारखानों में जलने पर वातावरन को नुक्सान क्यों नहीं? जब बॉयलर में हम इस पराली को जलाते हैं, तो उसके साथ एक हवा प्रदूशन शोधा की यंत्र लगा होता है. यहाँ प्रदूशन कंट्रोल बोर्ड की जिम्मेवारी है और हम ही इसकी निग्रानी करते हैं. बड़े-बड़े बॉयलर्स में बैग फिल्टर, वेट स्क्रबर या साइकलोन जैसे यंत्र लगे होते हैं. यह तो बात थी एक सीटू की. अब बात करते हैं इन सीटू यानि इस पराली को खेतों में ही मिट्टी में मिलाकर इस्तमाल मिलाने की. अब यह भी किसी चुनोती से कम नहीं क्योंकि ज्यादातर किसानों के पास जमीन कम है और आमदनी भी. ऐसे में इनके लिए बड़े ट्रेक्टर, सूपर सीडर, हैपी सीडर वे अन्य आवश्यक रिश्योग करन खरीदा बस की बात नहीं। जो हमने इस बार एक नया, we have done a new experiment, जितने भी small और marginal farmers हैं, जो धाई एकर से कम जिनकी जमीन हैं, उनकों free of cost, कोपरेटिव डिपार्टमेंट के अपकरन, हैपी सीडर, सूपर सीडर और सर्फिस सीडर प्रवाइड कर रहे हैं, उनका कोई खर्चा नहीं होगा, इस वी आर ब जा सकता, अगर बीच उपज भी गया, तो उसे कीट खा जाएंगे, इसी गाउं से लगभग 20 किलोमेटर दूर गाउं विशनपुर छन्ना के किसान, राज मोहन सिंग कालेका इस तकनीक का इस्तमाल करके दूसरों के लिए मिसाल कायम कर रही हैं, कालेका का कहना है कि वे पर कीट राज्कों का इस्तमाल भी नहीं करना पड़ता, मैं अपनी 20 एकड की जमीन पर गेहु और दान की खेती कर रहा हूं, पिछले 15 सालों में मैंने कभी भी पराली को आग नहीं लगाई, लंबे समय तक जमीन की उपजाओ शक्ति को बरकरार रखने के लिए फसलों के का रात बग लिटीजे देखने को मिलेंगे, पूरी तरीके से अप्टिमिस्टिक है कि नेक्स्टियर ऑन्वर्ड इसमें और भी बहतरी आएगी और भी बेटर रिजल्ट्स निकल के आएंगे, अगर समय रहते हमने अपने पर्यावरण के प्रती संजीत की नहीं दिखाई तो आने वाली पीडियां हमें कभी माफ नहीं करेंगे, कुद्रत करके वसिया सोए, वक्त विचारे सो बंदा होए, कुद्रत करेंगे,